एक news है जो मैं आप सबके साथ share करना चाहता हूँ यह है मैं आपको source link जो है description box में देदूँगा यह comment section आप जाके देख सकते हो तो news यह है कि जितने भी CBSE affiliated schools हैं वो सब practice paper तयार कर रहे हैं और बहुत ही जल्द आपको practice set दिया जाएगा online आपका examination होगा और शायद यह कह सकते हैं कि एक step है जहाँ पर अगर कल को examination cancel होता है तो उस basis पर class majority जो marks दिया जाएगा वो उस basis पर evaluate हो सकता है तो यह news क्यों आपके लिए good बन जाता है क्यों important बन जाता है कि कल को अगर examination cancel होते हैं तो marks कैसी दी जाएगे बहुत सारी जिगर pre-board हुआ नहीं है और pre-board में class आप लोगों ने seriously paper नहीं दिया तो आप लोगों को practice set दिया जाएगा जहां पर class आप लोगों का online examination होगा और जितने भी CBC affiliate school है वो यह plan कर रही है तो अगर हाल फिलाल में आपके school वाले कोई भी AC class information पास करते हैं या कोई online examination लेने की सोच रहे हैं आपका आने वाले time में कोई examination है so please आप 90 plus अराम से score कर सकते हो paper online है अच्छे से महनत कर लो class और online paper में थोड़ा सा easy हो जाता है आप लोगों के लिए score करना तो आप सब घर बैठे class safety तरीके से अच्छे से paper को class देना submit करना और क्या पता उस basis पे ही evaluation हो अगर examination आपका cancel होता है then यह news बहुत important है आप सब लोगो लिए इसलिए मैंने सुचा information दे दू बाकी जो final confirmation है वो बहुत ही जल्द आ जाएगा तो मैं आपको class within 3-4 days में यह आने वाला है तो सबसे पहले class मैं आपको inform करूँगा don't worry चैनल को subscribe करके बला icon दबा दो अगर examination होता है तो तयारी सारी आपको मैं कराऊंगा I promise और examination cancel होता ह तो यह news भी सबसे पहले मैं ही आप तक पास करूँगा तो तब तक के लिए आप लोग खुश रहो stay healthy और school वाले अगर preparation करते रहो अगर paper वो लोग लेते हैं तो आप लोग class उसमें बहुत अच्छे से करना class क्योंकि आगर cancel हुआ तो उस basis पर आपकी parking हो सकती है तो टेक किय आप बाई बाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है class news का आप एक बार चेक कर सकते हो